दोस्तों, हमने आपको हमारे पिछले तीन से चार वीडियो से ये लगातार बताया है कि गोल्ड के अंदर आने वाले हफ्तों में साइडवेज काम हो सकता है। गोल्ड के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन चल सकता है। आप देख सकते हो गोल्ड एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट हो रहा है और पिछले पाँच दिनों से आप देख सकते हो गोल्ड के अंदर तेजी भी आई है और गिरावट भी आई है और इसे ही कंसोलिडेशन बोला जाता है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो गोल्ड अभी ये कंसोलिडेशन के बीच में खड़ा है, तो पॉसिबल है कि गोल्ड के अंदर ये कंसोलिडेशन थोड़ा और चल सकता है। उसी समय पर अगर हम डॉलर इंडेक्स का चार्ट देखते हैं तो हमें पता चलता है कि डॉलर इंडेक्स अभी ब्रेकआउट लेवल के पास खड़ा है। दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर डॉलर इंडेक्स यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो गोल्ड के अंदर थोड़ी गिरावट और भी आ सकती है। दोस्तों, मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि मैं आपको मेरे वीडियो से कोई भी इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग की राय नहीं दे रहा हूं, क्योंकि डॉलर इंडेक्स के अंदर ये जो ब्रेकआउट आ रहा है ये सस्टेन होता है कि नहीं, ये देखना बहुत ही जरूरी है। आज अमेरिका के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण डेटा आने वाले हैं और पहला डेटा है अमेरिका की जीडीपी का डेटा। तो ये डेटा किस तरह से आता है ये देखना बहुत ही जरूरी है। अगर ये डेटा उम्मीद के नीचे आता है तो वो डॉलर इंडेक्स के लिए खराब संकेत होगा और अगर ये डेटा उम्मीद से ऊपर आता है तो वो डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव होगा। और इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आज के डेटा बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इनके ऊपर ध्यान जरूर रखें। दूसरा महत्वपूर्ण डेटा आने वाला है यूएस कोर पीसीई प्राइजेस का और तीसरा महत्वपूर्ण डेटा रहेगा इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का। तो दोस्तों, ये तीनों डेटा भारतीय समय अनुसार शाम को 6 बजे आने वाले हैं। तो ये डेटा आने के बाद डॉलर इंडेक्स ब्रेकआउट देता है कि ये ब्रेकआउट फेल होता है, ये देखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर डॉलर इंडेक्स का ब्रेकआउट फेल हुआ तो गोल्ड सिल्वर के लिए अच्छा संकेत होगा और अगर डॉलर इंडेक्स का ब्रेकआउट सक्सेसफुल हुआ तो वो गोल्ड सिल्वर के लिए खराब संकेत होगा। तो आज के आने वाले डेटा गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है।
हमने आपको हमारे वीडियो से ये क्लियरली बताया है कि मुझे लगता है कि आने वाले तीन से चार महीनों के अंदर गोल्ड और सिल्वर के अंदर एक बहुत ही अच्छा करेक्शन एंड कंसोलिडेशन हो सकता है। दोस्तों, याद रखें, करेक्शन एंड कंसोलिडेशन का मतलब ये होता है कि एक रेंज के अंदर गोल्ड और सिल्वर ऊपर नीचे कर सकते हैं, यानी कि वो ऊपर भी जा सकते हैं और फिर वो वहां से नीचे भी आ सकते हैं, और उसे ही करेक्शन एंड कंसोलिडेशन बोला जाता है। और इसका कारण हमने आपको क्लियरली बताया है कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर पहले ही एक बहुत ही अच्छी तेजी बन चुकी है। तो जब भी ये करेक्शंस आएंगे तो आप वहां पर इन्वेस्टमेंट के बारे में जरूर सोचें।